नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नई Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस और देखेंगे सबसे पहले जो हमने कल एनालिसिस किया था एनालिसिस किया था कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे मार्केट किस तरह का हो सकता है। तो <clears throat> कल हमने बात किया था कि Nifty में हम ट्रेड करने के लिए अभी इंटरेस्टेड नहीं है, because of the simple reason कि मार्केट इतने टाइम से नीचे गिर रहा है, तो यहाँ से एक पुल बैक तो आना चाहिए। परंतु वही है कि अगर मैं बुलिश ही ट्रेड लेना चाहता हूं तो मैं उस इंस्ट्रूमेंट में ट्रेड करूंगा जो मुझे लगता है कि अभी बुलिश है, ठीक है। तो इसलिए हमने हमने सोचा था कि हम BankNifty में बुलिश ट्रेड प्लान करेंगे और मुझे लगता है बहुत अच्छा टर्नआउट हुआ। आज हमारा लेवल था फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड, ठीक है। फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड के हमने ऊपर सोचा था हम बाय करेंगे, मार्केट काफ़ी ऊपर ओपन हुआ, एग्जैक्टली फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड को टच करने के लिए आया, फिर अपसाइड मार्केट ने एक अच्छा आपको मोमेंटम भी दिया। और आप फिफ्टीन मिनट चार्ट पर देखेंगे तो मार्केट अपसाइड पर ओपन हुआ, फिफ्टीन फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड के इसी पर्टिकुलर जोन के आसपास आया, सपोर्ट लिया, फिर मार्केट में एक अच्छा आपको रैली भी अपसाइड दिखाई दी, अच्छी क्लोजिंग भी यहाँ पर मार्केट ने दी है आपको, ठीक है। एक हायर लेवल पे आपको यहाँ पर क्लोजिंग मिली है। ये मतलब ये मोमेंटम मुझे लगता है कि एटलीस्ट फोर्टी वन थाउजेंड तक तो मार्केट को जाना चाहिए, ठीक है। अभी डिटेल में डिस्कस करेंगे हम क्या करना है। Nifty में अगर हम बात करें तो थोड़ा पॉजिटिव मोमेंटम यहाँ पर दिखाई दे रहा है, परंतु यही है कि अभी यहाँ पर हमें ये नहीं पता है कि ये एक एक्चुअल बुलिश मूव है या यहाँ पर एक ये प्रॉफिट बुकिंग आया है, ठीक है। एक सॉर्ट ऑफ आपको ये दिखाई देगा कि मार्केट यहाँ पर एक बेस बनाने की कोशिश कर रहा था, नीचे गया, फिर से मार्केट अपसाइड पर पुल होकर अपसाइड पर जा रहा है, ठीक है। तो ये भी मार्केट में सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो है एक रेजिस्टेंस जोन है अभी Nifty में, ठीक है। तो मार्केट एटलीस्ट मुझे चाहिए कि इसके ऊपर एक प्राइस एक्शन जब तक नहीं बनाएगा ना तब तक मैं Nifty में बाय अभी करने के लिए इंटरेस्टेड नहीं हूँ। जब तक इसकी जब इसके ऊपर मार्केट एक प्राइस एक्शन बनाना शुरू कर देगा तब मैं Nifty हम लोग Nifty में भी बुलिश होंगे और Nifty में भी ट्राई करेंगे बाय करने का, ठीक है। अभी अगर आप यहाँ पर भी देखें तो मैं अगर हम यहाँ पर बाय भी करते हैं अभी तो ये कोई वो आ, मतलब आ, यहाँ से मार्केट एटलीस्ट थोड़ा अपसाइड पर मूव करे, ठीक है। एक डेली चार्ट पर भी जब आपको एक बुलिश प्राइस एक्शन दिखाई देगा तब हम यहाँ पर और ज़्यादा एग्रेसिवली मार्केट में बाइंग करना पसंद करेंगे, मार्केट में फिर एग्रेसिवली बाय हम करना यहाँ पर पसंद करेंगे जब आपको डेली पर भी एक प्राइस एक्शन अच्छा दिखाई देने लग जाएगा, ठीक है। क्योंकि ओवरऑल प्राइस एक्शन तो अब मतलब ओवरऑल आप मार्केट जो ट्रेंड देखेंगे वो अभी भी बेरिश ही दिखाई दे रहा है, कोई बड़ा ऐसा ट्रेंड नहीं है। अगर एक लॉन्गर टर्म की ट्रेंड की बात करूं, वीकली ट्रेंड की अगर मैं बात करूं तो मार्केट अभी भी मेरे हिसाब से बुलिश ट्रेंड में है। किस तरह से बुलिश ट्रेंड में है? यहाँ से मार्केट ने जो अपसाइड मोमेंटम दिया, फिर एक पुल बैक दिया है यहाँ पर, फिर एक अपसाइड मोमेंटम दिया यहाँ पर हाई ब्रेक करते हुए, फिर ये यहाँ पर मार्केट आ, आ गया है अभी, ठीक है। तो जब तक कि ये लो मार्केट में प्रोटेक्टेड है तब तक मेरे हिसाब से वीकली चार्ट पर मार्केट जो है वो बुलिश रन में ही दिखाई दे रहा है हमें, ठीक है।
परंतु वही है कि हम जो शॉर्ट अप पुल बैक्स हैं यहाँ पर बाइंग के लिए अभी अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं, तो जैसे ही डेली में हमको एक अच्छा प्राइस एक्शन दिखाई देगा तब हम मार्केट में एग्रेसिवली बाय करना प्लान करेंगे। फिर ये जो आ, मार्केट में रिट्रेसमेंट आया है डेली में, ये बहुत लंबा चौड़ा जो रिट्रेसमेंट हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इसका एक बुलिश मूव आपको यहाँ पर दिखाई देगा, तब हम यहाँ पर और अग्रेसिवली बेसिकली प्लान करेंगे, ठीक है। BANKNIFTY अभी भी मुझे सूटेबल कैंडिडेट लग रहा है अगर आपको बुलिश ट्रेड मार्केट में प्लान करना है। एटलीस्ट 41,000 तक मुझे लगता है कि BANKNIFTY जा सकता है। अब उसका मैं आपको लॉजिक बताता हूँ कि मुझे 41,000 लगता है। ठीक है बेटू, ठीक है। <clears throat> यह यहाँ पर BANKNIFTY काफ़ी टाइम होल्ड किया था और ये लेवल है 41,200 का, ठीक है। 41,200 से लेकर 41,600 का ये जोन था, ठीक है। इस जोन में मार्केट बहुत समय तक होल्ड करा अपने आप को, उसके बाद मार्केट ने ब्रेक दिया है। तो यहाँ तक मुझे लगता है मार्केट जा सकता है 41,200 तक, ठीक है, 41,200 तक मार्केट जा सकता है। दूसरी बात, अगर हम इन दो पॉइंट्स को यहाँ पर मिलाएंगे, ये पॉइंट और इस पॉइंट को मार्केट मिलाएंगे तो एक ट्रेंड लाइन बन रही है, वो भी ऑलमोस्ट ऐसा इंडिकेशन दे रही है कि 41,200 तक मार्केट आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ तक मार्केट जा सकता है, परंतु मैं मैं आपसे फिर भी ये कहूँगा कि उससे पहले हमारे पास एक लेवल आता है 41,000 का, ठीक है, जो कि अच्छा खासा राउंड लेवल है, ठीक है, साइकोलॉजिकल नंबर है। तो वहाँ पर मैं चाहूँगा कि आप अपना प्रॉफिट जो है, अपनी ट्रेड का, जो आपने बुलिश ट्रेड अगर डाली है आज, तो उसका प्रॉफिट आप बुक कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि इतना श्योरिटी नहीं है ना कि market forty one thousand, forty one, forty one thousand तक मार्केट जाएगा, वो तो मुझे लगता है कि जाना चाहिए, परंतु तो उसके ऊपर कितना जाएगा हमें नहीं पता है। तो इसलिए हम थोड़ा सा पहले से ही पहले अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे, 41,000 के अराउंड हम अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे। यहाँ पर अगर आपने बुलिश ट्रेड में फिर से एंट्री लेनी है तो हमारे लिए एक आइडियल एंट्री क्या होगी कि मार्केट मान लीजिए इसी जोन में कहीं पे ओपन होता है, इसी पर्टिकुलर जोन में कहीं पे ओपन होता है, ये जो हाई है इसको मार्केट क्रॉस करता है, विच इज़ अराउंड कुछ फोर्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड या सेवन ट्वेंटी ऐसे कुछ होगा, ये सेवन ट्वेंटी के आसपास होगा। इसको जब मार्केट क्रॉस करेगा तब हम यहाँ पे फ्रेश बाइंग पोजीशन यहाँ पर बना सकते हैं, ठीक है। अ, अगर आप Open Interest भी देखेंगे तो Nifty में भी अब थोड़ा सा सपोर्ट बनना शुरू हो गए हैं। सेवनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड के आसपास एक अच्छी राइटिंग हमें दिखाई दे रही है, पुट राइटिंग दिखाई दे रही है। BANKNIFTY में भी आपको forty thousand five hundred, forty thousand इन लेवल्स पे अच्छे खासे सपोर्ट्स बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। FII डेटा भी थोड़ा आज पॉजिटिव होता हुआ दिखाई दिया, हमें दिखाई दे रहा है। कॉल्स यहाँ पर अच्छे क्वांटिटी में बाय करे गए हैं और इंडेक्स फ्यूचर में भी आपको थोड़ा बहुत बाइंग यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो कुल मिला के अगर आप मुझसे पूछेंगे अभी मुझे क्या समझ में आ रहा है, तो BANKNIFTY में एक अच्छा बुलिश मोमेंटम था आज, परंतु हम ये नहीं कह अभी इसका अंदाज़ा लगाना कि ये प्रॉफिट बुकिंग होगा या रिवर्सल होगा, इसका भी अंदाज़ा लगाना थोड़ा सा मुश्किल है, ठीक है। तो ये एक अच्छा मुझे आ, मतलब BankNifty का अच्छा लगता है। Nifty थोड़ा सा वीक है, इसको सुधरने का थोड़ा हमें टाइम देना चाहिए, ठीक है। BankNifty में अभी हम बुलिश हैं, Nifty को थोड़ा टाइम के लिए हमें अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। और BankNifty अगर चालीस हज़ार सात सौ के ऊपर फिर से निकलता है तो मुझे इकतालीस हज़ार तक जाता हुआ ये दिखाई दे रहा है यहाँ पर। और फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड के पुट्स या उससे नीचे के पुट्स आप सेल कर सकते हैं BankNifty में। अच्छे ट्रेड मुझे ये दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अब भी अगर हम बात करें dollar की, तो dollar यहाँ पर जो हमारा जोन हमने मार्क किया था उससे नीचे ब्रेक होता हुआ दिखाई दे रहा है, आ, और Nifty पॉजिटिव होता हुआ दिखाई दे रहा है, Nifty अपसाइड पर जाता दिखाई दे रहा है, dollar थोड़ा नीचे जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो एक ठीक कोरिलेशन मुझे लग रहा है कि अभी ये थोड़ा सिंक में आ रहे हैं वापस, ठीक है। तो यहाँ पर अब मैं आपसे कहूँगा कि यहाँ पर आप कॉल सेलिंग कर सकते हैं एट्टी टू पॉइंट मतलब एटी थ्री के लेवल्स की, एटी टू पॉइंट फाइव से ऊपर के लेवल्स की यहाँ पर सी सेलिंग की जा सकती है, कॉल सेल किए जा सकते हैं इस एक्सपायरी के लिए। ये एक अच्छा ट्रेड मुझे यहाँ पर दिखाई देता है, इसके कॉल सेल करना एक अच्छा ट्रेड मुझे यहाँ पर समझ में आता है। डॉलर्स के कॉल सेल किए जा सकते हैं बिकॉज ये थोड़ा अच्छा अभी वीक होता हुआ हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ऑल इन ऑल Nifty को मैं अभी थोड़े टाइम के लिए अवॉइड करना पसंद करूंगा, BankNifty को थोड़ा सा बुलिशली हम ट्रेड करना पसंद करेंगे। dollar थोड़ा वीक दिखाई दे रहा है तो वहाँ पर हम कॉल सेलिंग कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आ, तो आ, पर वही है कि यहाँ पर मैं आपसे कहूँगा अगर BankNifty में बुलिश ट्रेड प्लान भी कर रहे हैं तो फोर्टी वन थाउजेंड के अराउंड आप अपना ट्रेड बुक कर लीजिए, उसके आसपास जैसे ही पहुँचता है, बिकॉज वहाँ से थोड़ा हमें market एक अच्छा price action बनाने के लिए थोड़ा सा सेल ऑफ या प्रॉफिट बुकिंग वापस वहाँ से हमें देखने को मिल सकती है। uh, और ट्रेल कर रहे हैं तो, तो उसको ट्रेल करते रहिए, जैसा जहाँ तक जा रहा है जहाँ तक उसके पीछे पीछे चलते रहिए, ठीक है दोस्तों। तो ये था मेरा Nifty, BankNifty और dollar का एनालिसिस। आई होप ये आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए, Sensibull के हिंदी चैनल को करिए सब्सक्राइब, और हमेशा की तरह अपने कैपिटल बचा के ट्रेड करिए, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करिए, हेज के साथ ट्रेड करिए, and have a safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.